Hello everyone and welcome back to my channel. इस वीडियो में हम लोग चैप्टर थ्री theshepherd'streasure के बारे में पढ़ेंगे। तो पहले देखते हैं कि शेफर्ड का मतलब क्या होता है तथा ट्रेजर का मतलब क्या होता है। शेफर्ड का मतलब गड़रिया, यानी जो बकरियों को चराते हैं या फिर भेड़ों को चराते हैं उन्हें गड़रिया कहते हैं। और ट्रेजर का मतलब होता है खजाना। ठीक है, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। शेफर्ड का खजाना क्या है उसको देखते हैं हम लोग। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले यहाँ पे दिया हुआ है, a poor shepherd once lived in Iran. Though uneducated, he was very wise and helpful. The king decided to meet him in disguise. एक गरीब शेफर्ड था जो कि ईरान में रहता था और वह पढ़ा लिखा नहीं था। पढ़ा लिखा नहीं होने के बावजूद भी वह बहुत बुद्धिमान भी था और साथ ही साथ एक दूसरे का मदद भी करता था। तो उसके बारे में बहुत दूर दूर तक यह बात फैल गई कि वो पढ़ा लिखा नहीं होने के बावजूद भी वह बहुत बुद्धिमान है। तो राजा सोचे कि क्यों ना इससे मिला जाए। तो राजा उससे भेष बदलकर मिलने के लिए जाते हैं। तो देखते हैं फिर आगे क्या होता है। In a village in Iran there once lived a shepherd. Iran के एक गांव में एक शेफर्ड, एक गड़रिया रहता था। He was very poor, वह बहुत गरीब था। He did not have even a small cottage of his own. उसके पास रहने के लिए खुद का एक घर भी नहीं था। He had never been to school or learned to read and write, for there were very few schools in those days. वह कभी स्कूल भी नहीं गया था और ना ही उसने कुछ पढ़ना सीखा था, ना ही कुछ लिखना सीखा था, क्योंकि उस समय बहुत कम स्कूल हुआ करते थे। Though poor and uneducated, this shepherd was very wise. हालांकि वह बहुत गरीब था और पढ़ना लिखा हुआ भी नहीं था, उसके बावजूद भी जो शेफर्ड था वो बहुत बुद्धिमान था। He understood people's sorrows and troubles and helped them face their problem with courage and common sense. वह लोगों की जो दुख होती थी या चिंताएं होती थी उसे तुरंत समझ जाता था और हिम्मत के साथ उनकी मदद भी करता था, उस प्रॉब्लम को फेस करने में उनकी मदद करता था।
अपनी हिम्मत से और अपना कॉमन सेंस का इस्तेमाल करके। Many people came to him for advice. बहुत सारे लोग उससे सलाह लेने के लिए आते थे। कोई भी किसी भी प्रॉब्लम में फंस जाता था तो सभी लोग जानते थे कि यह जो शेफर्ड है यह तो बहुत बुद्धिमान है, इसलिए लोग इनसे सलाह लेने के लिए आते थे। Soon he became famous for his wisdom and friendly nature. बहुत जल्द ही वह अपनी बुद्धिमानी और फ्रेंडली नेचर यानी कि सभी से वह अच्छे से बात करना, ये सब के कारण वह बहुत ही फेमस हो गया। दूर दूर तक लोग उसे जानने लगे। The king of that country heard about him and thought of meeting him. उस देश का राजा ने जब यह बात सुना तो राजा को उससे मिलने की इच्छा हुई। Disguised as a shepherd and riding on a mule, one day the king came to the cave where the wise shepherd lived. तो शेफर्ड का भेष बदल के म्यूल के ऊपर चढ़कर, जिसे खच्चर कहा जाता है, उस पर चढ़कर राजा एक दिन उससे मिलने के लिए गया। तो वह राजा जो है वह केव में यानी गुफा में पहुँचता है जहाँ पर वह वाइज बुद्धिमान शेफर्ड रहता था। As soon as the shepherd saw the traveller coming toward the cave, he rose to welcome him. जैसे जैसे जो शेफर्ड है उसने जब ट्रैवलर को देखा कि वह आ रहा है तो उसका welcome करने के लिए वो पहुँच गया। He took the tired traveller inside the cave, gave him water to drink and a share of his own meagre meal. तो उसने उस थके हुए ट्रैवलर को गुफा के अंदर बुलाया, उसे पीने के लिए पानी दिया और उसके पास जो थोड़ा सा खाना था, जैसा कि मैंने बताया था कि वह गरीब था, तो उसके पास जो खाना था वही खाना को उसने शेयर करके खाया। The king rested for the night in the cave and was greatly impressed by the shepherd's hospitality and wise conversation. राजा रात भर उस गुफा में रहा और शेफर्ड का जो मेहमान नवाजी है और उसकी जो वाइस कन्वर्सेशन, मतलब कि उसकी जो बुद्धिमानी वाली जो बातें थी, वो सब सुनकर राजा बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेस हो गया, बहुत ही ज़्यादा खुश हो गया। The shepherd was able to make out that his visitor was none other than the king. Shepherd को ये पता चल चुका था कि वह जो विजिटर उसके पास आया है वह कोई और नहीं बल्कि राजा है। The king made the wise shepherd governor of a small district. राजा जो है वह शेफर्ड को एक छोटा सा डिस्ट्रिक्ट का, जिला का गवर्नर बना देते हैं।
Other governors became jealous of the new governor and called him dishonest. दूसरे जो गवर्नर है वह न्यू गवर्नर से बहुत ही ज़्यादा जलते हैं और उसे डिसऑनेस्ट यानी कि उसे बेईमान कहते हैं। तो देखते हैं ऐसा क्या होता है जिसके कारण वो उसे बेईमान कहते हैं। इसको जानने के लिए वीडियो में बने रहें। Though still tired, the king decided to depart the next morning. हालांकि जो राजा था वो बहुत थक चुका था, उसके बावजूद भी राजा जो है वह अगली ही सुबह को वहाँ से निकलना चाहते थे और वो वहाँ से निकल भी गए। He said many thanks for your kindness to a poor traveller. तो निकलने से पहले उन्होंने कहा, उस वो जो गरीब ट्रैवलर था, गरीब जो था, उसको कहा कि बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मेरे पर इतना दयालुता दिखाई। वो जो पुअर ट्रैवलर है, मतलब जो राजा है, वह दिखाता है कि मैं बहुत ही ज़्यादा गरीब हूँ और इस गरीब पे आपने इतनी मदद की, इतनी मुझे सहायता की, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। I have a long way to go, मुझे बहुत दूर जाना है। परमिट मी टू लीव, मुझे जाने की आज्ञा दे। Looking straight into the eyes of his guest, तो वो जो पुअर शेफर्ड था वो अपने गेस्ट के आंखों में आंखें डालकर देखता है और कहता है, द शेफर्ड रिप्लाइड, शेफर्ड कहता है, thank you your majesty for paying me the compliment of a visit. Thank you majesty कि आपने मेरे पास यहाँ पे आने की तकलीफ़ की और मुझे यह अवसर दिया कि मैं आपकी कुछ सेवा कर सकूं। The king was astonished as well as pleased. तो राजा तो हक्का बक्का रह गया कि अरे इसको कैसे पता चल गया कि मैं राजा हूँ, लेकिन राजा को अच्छा भी लगता है। He is indeed very wise, he thought to himself. और राजा खुद में यह सोचने लगता है कि सच में यह जो शेफर्ड है ये तो रियली में बहुत ही ज़्यादा बुद्धिमान है। I need people like him to work for me. मुझे ऐसे ही लोग चाहिए जो मेरे लिए काम करे। And the king appointed this humble shepherd the governor of a small district. और राजा ने इस हम्बल शेफर्ड को, मतलब कि अच्छे तरीके से जो बात करने वाला जो शेफर्ड है, उसको एक स्मॉल डिस्ट्रिक्ट का, एक छोटा सा जिला का गवर्नर अपॉइंट कर दिया। Although he rose to power and dignity, the shepherd remained as humble as ever. हालांकि उसको बहुत सारे पावर्स मिल गए, उसका डिग्निटी, उसकी जो गरिमा बढ़ा दी गई, क्योंकि वो अब तो वह गवर्नर बन गया था। फिर भी जो शेफर्ड का जो हम्बलनेस था, मतलब उसका जो तरीका था सभी से बात करने का, वो विनम्रता से ही रहा। People loved and honoured him for his wisdom. लोग उसके विजडम, उसकी बुद्धिमानी के लिए, उसका सिंपैथी, वह जो एक दूसरे पर सिंपैथी दिखाता था और गुडनेस, उसकी अच्छाई से लोग बहुत ज़्यादा उसे प्यार करने लगे। He was kind and just to one and all. वह दयालु ही नहीं बल्कि उसमें हर प्रकार का गुण था। His fame as a fair and wise governor soon spread throughout the country. और पूरे देश में वह फेयर और वाइज गवर्नर, मतलब कि वह जो गवर्नर था वह अपने फेयर मतलब कि अच्छे कामों के लिए जाना जाता था। वह कोई भी कार्य जो करता था तो वह किसी के एक पर वह किसी एक का पक्ष वो नहीं लेता था, वह निष्पक्ष होकर वो अपना फैसला सुनाते थे। तो यही सब चीज़ को देखकर वह धीरे धीरे वो क्या हो गया, पूरा फेमस होने लगे पूरे देश में, पूरे ईरान में। Now the governors of other provinces grew terribly jealous of him and began to talk to the king against him. अब किसको पसंद आता है कि उसके सामने किसी और का तारीफ हो। अब उस शेफर्ड का बहुत ज़्यादा तारीफ होने लगा। तो अलग अलग जो प्रोविंसेस हैं, यानी कि अलग अलग स्टेट के जो गवर्नर थे, तो वो लोग जो है वह उससे जलने लगते हैं। पहले स्टेट को प्रोविंसेस ही कहा जाता था, तो लोग जलने लगते हैं उससे और है ना राजा से उसके बारे में मतलब गलत गलत बातें बताने लगते हैं। They said, वो कहते हैं, he is very dishonest and keeps for himself part of the money that he collects as tax from the people. वह बहुत बेईमान है। राजा को कहते हैं कि जो शेफर्ड है वह बहुत बेईमान है। वह जब है ना टैक्स कलेक्ट करता है, मतलब कि जो कर वसूल करता है, तो कुछ पैसा जो है वो अपने पास ही रख लेता है। Why did he always carry with him, they added, an iron chest. और उसको कहते हैं कि अगर ऐसा नहीं होता तो वह एक आयरन का, का वो चेस्ट पे क्यों हमेशा बांध के रखता है, अपने छाती से लगा के क्यों रखता है। Perhaps he carried in it the treasure that he had secretly collect. तो यह हो सकता है कि वह जो छुप छुपा के जो पैसा वह जमा करता है वो उसी में वही उस सारा खजाना उसी के अंदर रखता होगा, वही उसका खजाना होगा। After all, they said mockingly, he was an ordinary shepherd and could behave no better. वह एक साधारण सा शेफर्ड है तो हो सकता है इसलिए वह ये सब चीज़ को जमा करता होगा, पैसा जमा करता होगा। The new governor was called to the palace. तो नया गवर्नर को पैलेस में बुलाया जाता है। He was ordered to explain why he always carried an iron chest. और उससे पूछा जाता है कि आप तुम ये बताओ कि तुम हमेशा आयरन चेस्ट को क्यों अपने से लगा के रखते हो। The chest contain no gold और सिल्वर। चेस्ट जो रहता है उसमें ना ही कोई गोल्ड मिलता है ना ही कोई सिल्वर मिलता है।
तो क्या मिलता है जिसे देखकर लोग भौचक्के रह जाते हैं। At first the king did not pay attention to these reports, but now how long could he ignore these governors and their endless stories about the shepherd? शुरुआत में तो राजा ये सब बातों पर ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन वह कितना दिन तक सभी गवर्नर्स का बात को इग्नोर कर सकते थे। लास्ट में वह शेफर्ड के बारे में जो स्टोरीज ये लोग बताते थे उस पर राजा सुनवाई करते हैं। राजा उसको देखते हैं कि क्या सच में ऐसा बात है, क्या शेफर्ड रियली में डिसऑनेस्ट है, बेईमान है। वन थिंग वाज सर्टेन, एक बात तो पक्की थी, द किंग डिस्कवर्ड, कि राजा से खोज ही लेगा कि सही में वह बेईमान है या नहीं। The new governor did carry an iron chest with him all the time. राजा भी, भी ये सोचने लगा कि ये बात तो पक्की है कि राजा जो नया गवर्नर है वह हमेशा अपने साथ आयरन चेस्ट लटकाए रखता है। सो, इसलिए one day the new governor was summoned to the palace. एक दिन नया गवर्नर को पैलेस में बुलाया गया, राजमहल में बुलाया गया। He came riding on his camel and to everyone's delight the famous iron chest was there fastened securely behind him on the camel's back. तो वह अपने कैमल ऊँट पे चढ़कर आ रहा था। तो सभी लोग जब उसे देखे तो सभी मुस्कुराते हैं और खुश होते हैं। अब खुश होने का राज यह था कि जो आयरन चेस्ट के बारे में वो लोग बात कर रहे थे वो आयरन चेस्ट कैमल के बैक में पीछे में क्या लटकाया हुआ रहता है। Now the king was angry. राजा जैसे ही वह चेस्ट देखता है वो राजा गुस्सा आ जाते हैं। ही थंडर्ड, और वह चिल्लाते हुए कहते हैं, why do you always carry that iron chest with you? ये आयरन चेस्ट तुम हमेशा अपने साथ क्यों लेके रखते हो? What does it contain? क्या है इसमें? द गवर्नर स्माइल्ड. तो वह जो गवर्नर रहता है वह हंसता है। He asked his servant to bring in the chest. और गवर्नर लोग सभी हंसते हैं और वो बोलते हैं अपने सर्वेंट को कि इस चेस्ट को नीचे उतारो। How eagerly the people standing around waited for the shepherd to be found out. अब सभी लोग वहाँ पे खड़े हो जाते हैं यह चीज़ देखने के लिए, सब इंतज़ार करते रहते हैं कि कब शेफर्ड का आयरन चेस्ट खुलेगा और उसमें से जो भी पैसे, सिक्के, गोल्ड, सिल्वर सब मिलेंगे और ये जो शेफर्ड है इसको राजा बाहर निकाल देंगे। तो मन ही मन लोग मुस्कुराने लगते हैं, खुश भी होते हैं। But how great was their astonishment and even of the king himself. लेकिन यह क्या, जब वो लोग देखते हैं कि उसके अंदर जो चीज़ है तो उसको सभी लोग भौचक्के रह जाते हैं। इनफैक्ट जो राजा रहता है उन्हें भी नहीं समझ में आता कि अरे ऐसा है। When the chest was opened, जब चेस्ट खुलता है, No gold or silver, no or jewels, but an old blanket was all that came out. ना ही कोई गोल्ड रहता है, ना ही कोई सिल्वर रहता है, ना ही कोई जेवल्स रहता है, जेवर रहता है, बल्कि उसमें एक पुराना सा कंबल रहता है और उसी को वह निकालते हैं। होल्डिंग इट अप, और उसे पकड़कर, प्राउडली द शेफर्ड सेड, और शेफर्ड जो है वह घमंड में कहते हैं, this my dear master, this is is my only treasure, यही मेरा एकमात्र खजाना है। I always carry it with me, मैं इसे हमेशा अपने पास रखता हूँ। But why do you carry such an ordinary blanket with you? तो राजा कहते हैं, यह साधारण ब्लैंकेट को तुम हमेशा अपने साथ क्यों रखते हो? Surely you are the governor of a district, the king asked. राजा कहते हैं, तुम तो डिस्ट्रिक्ट का गवर्नर हो, तो फिर ये साधारण सा ब्लैंकेट क्यों? To which the shepherd replied with quiet dignity, this blanket is my oldest friend. तो वह जो शेफर्ड है वो बहुत गरिमा से धीरे से वह बोलता है कि यह जो ओल्ड ब्लैंकेट है सर, वह मेरा पुराना दोस्त है। It will still protect me if at any time. यह हमें, मुझे हमेशा और अभी भी हमें प्रोटेक्ट करता है, बचाता है। Your majesty should wish to take away my new clothes. अगर आपने कभी भी मेरे नए कपड़े जो आपने मुझे दिया है उसे ले लिया तो यही जो ओल्ड ब्लैंकेट है जो मुझे बचाएगा। How pleased the king was. तो राजा जो है यह सुनकर बहुत खुश होता है। And how embarrassed the jealous government became to hear the wise man's reply. तो जितने भी जो जेलस गवर्नर रहते हैं, यानी जो गवर्नर जल रहे होते हैं, वह ये सब चीज़ को देख के वाइज मैन का रिप्लाई को सुनकर सभी को बहुत बुरा लगता है। Now they knew that the shepherd was indeed the humblest and the wisest man in the land. अब सभी को यकीन हो जाता है कि सच में इस लैंड में, इस दुनिया में शेफर्ड जो है वो सच में क्या है, हम्बलेस्ट है, मतलब बहुत ही विनम्र है और बहुत ही बुद्धिमान व्यक्ति है। The king made him the governor of a much bigger district that very day. और राजा जो है वह खुश होकर उसे और भी बड़े डिस्ट्रिक्ट का बड़, मतलब बड़े जो जिला का उसका गवर्नर बना देते हैं। आई होप ये वीडियो आपको समझ में आ गया हो। अब हम लोग इसका क्वेश्चन आंसर देखते हैं। यहाँ पर सेवन क्वेश्चंस दिए हुए हैं और उसका आंसर दिया हुआ है, देखिए। तो इसका आंसर इस प्रकार से है, इसे आप देखकर लिख सकते हैं। इसका आंसर आपको नेट पे भी ऐसे मिल जाएगा, लेकिन आप यहाँ से भी देख के इसे लिख सकते हैं। ये मैं धीरे-धीरे करके स्क्रॉल कर दे रही हूँ। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही साथ मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.